वाइगुरुजी का खाल्चा वाइगुरुजी की फते शिख चिंतन दी महानता इस गल विच है कि शिख चिंतन विच मनुख दे संपूरन समाज दे सिर्जिन दी गल किती गई है कोल जीवन जाच दसन दा सुनेहां दिता गया है इस दे नाल नाल तरम करम दे विच सब तों वड़ी गल जो किती गई है वे है कि बेजान वस्तानू पत्थरानू बुत्तानू मूर्तियानू पूजण तो मनुख नू रुकना चाहिए क्योंके उनना कोल मनुख लई कोई सुनेहां नहीं हुन्दा वो उस विड़े दियां गल्ला ने जदो मनुख जे चेतन नहीं सी जदो उसकोड तरक नहीं सी जदो उसनू अकाल पुर्ख दे संबन वेचे सोजी नहीं सी आई गुरुण आनक साहिब ने ए सोजी मनुख दे सामने परताक रूप पिछ रखी उन्हाने एक ज्ञान पर गटाया इसरे ने दूर कीता है कि पत्थरा ने बोरना नहीं पत्थर ना शीरवाद दे साक़ देया पत्थर ना कल्यान कार साक़ देया एक कोई जादू दी पटारी नहीं हम दी इस करके मनुखनू बुत पूजा मुर्ती पूजा जा इस तरह दे किसे भी वेंपर्म विच नहीं पैना चाहीजा मनुखनू गयानक तरीके नाड अपनी सोच निबानी चाहीजी है और अकाल पुर्खदे जो एट्रिब्यूट्स ने उना विच्छों सब्तों पहला एट्रिब्यूट्स है कि उस दा वाहन शब्द है उस दा माजम सब्द है उसनों सब्द दी रहीं परगट किता जा सकता है इसलिए अकाल पुर्खदे संबंद विच्छ जे पगती पावना परगट करनी है जे शर्दा पर्गड़ करनी है जे प्रेम पर्गड़ करना है ताँ सबस दी रही है उस दे नार जुड़या जा सकता है जहां गुरू जो साकारात्मक रूप है जिसने मनुखनू अकाल परुखदा सुने हैं देने उसकोड जाया जा सकता है इसलिए गुरू नानिक साहब ने आघाज किता है इस गलदा और बाकी बानी कारने जाहे उन्हा विच पक्त बानी कारने जाहे गुरू बानी कारने उन्हाने इस नहां देता कि बुता दी पूजा तों पिछे हट्ना चाहिजए और बुता दी पूजा राही कुछ भी प्रापत होन वाला नहीं जो तन्य पगत वर गे पगताने संबंद विच एस तरह नियां करामाता जोड़ियां गई हैं कि उसने पत्थर विच्चों अकाल पुर्ख नू परगड कीता अकाल पुर्ख आप जाहर होए एहो जी कोई गाल नहीं इदना दी करामात वेच गुर्मत यकीन नहीं कर दी गुर्मत बुत पूजा नू उकका पुका राद कर दी है तो गुरु सांब इस पाष्ट तरते केंदेने के अंदे गुंगे अंद अनार पाथर ले पूजे मुग्द गवार ओए जे आप डुबे तुम कहां तार नहार कर्मे ठाकर नदर नाव गढ में पाहन लटकावे कर्मे ठाकर दा बहुत लगे शित अर्ध है के अकालपुर्ख मुनुख दे अंदर ही वस्द है उस दे कार वे घी है उसते अंग संग है उस तू दोर नहीं है ऑस नाड रम्या होया है लेकन उस नू मनोख पो लगया है इस कारण पो लगया है कि उस दे अंदर दूज दा पाव पैदा हो गया है और अकालपुरुक तो दूर हो गया उदे नाणो होली होली टुट गया उदे टुटंड deleting ऐ कारण उस नू फिर तरले लेने पैंदे है लेकन इन्ना तरलेंदा इलाज कोई है कि अकाल प्रुक्ष दी संबंदी चेतन ता पैदा किती जावे उस दे वजूद दे विच उस दी होंद विच चाहे यो हंद निर्गूना निराकार है अबस्ट्रेक्ट आपाववा चेक है उस दी होंद विच यकीन कीता जावे और उस दे संबंद विच जो कास्मक काशिसनेस है जो ब्रहमंडी चेतना है उस नाल जुड़ा जावे तां ही मनुख अगे वद सकता है और शान्ती दे संसार विच जा सकता है सहजनू प्रापत कर सकता है मन्दी जो उड़ारी है उस तो मुक्त हो सकता है काम करोद लोब मोहंकार तो शुटकारा पा सकता है लेकन जे देवियां जा देवतेयां जा बुतां जा पत्थरां जा ताग्यां तो भीतां ते यकीन करन लगी जाएंदा है ता पत्कन दा गेड मुक्ण बेच नहीं आउदा जो पाथर को कहते देव ताकी बिर्था होए सेव जो पाथर की पाई पाए तिसकी काल जाएं जाए ठाकर हमरा साथ बोलांता सर्भ जी को प्रभजान दांता ना पाथर बोले ना किछ दे फोकट कर्म नेफल है सेव बहुत ही सपाष्ट एदे तों सपाष्ट होर कोई सुनेहा नहीं दिता जा सकदा बड़े लोकानों कई वारे वह मुंदा है ये शांका हो जाएंदी है के गुर्बानी दी पाशा उखी है लेकर जदों असी ते आनाड पड़ दे जदों विचार दें होया पाथ कर दें जदों विचार दें होया उस दे नाड जुड़ दें तथा एक एक शवद सादेजे अंदर उत्रदा जानदा है। गुरु साब ने कोई भी एस तरह दा सवाल देड़ा है बाकी रहन नहीं देता, मनवख दी हर पाँड़ी जग आशा नो गुरु साब और निवर्ट कर देने हर स्वाल दा उत्र देने और हर स्वाल दा उत्र दे लेंड तों बाद मनुख शांती रे आलम वे चले जानदा है सैज रे आलम वे चले जानदा है गुरू साहिब दे सुने हैं तों पिछों पत्थरां दी पूजा बुत्तां दी पूजा मूर्तियां दी पूजा करन वाड़ा जिड़ा मनुख है ओ गुर्मत दातार नी नहीं रहेंदा मनमत दातार नी बन जाएंदा है इस करके जिनने भी सिक चिंतनार जुड़न वाड़े लोक है उननों इस पास्ट सुनेहा मिल जाएंदा है के अकाल पुरुख दी होंदनों सवी कार करन ले किसे आन वास्तों दी जरूरत नहीं आप ही कोई मूरती जां बहुत बना लो फेर उस दी पूजा करनी शुरू कर दो फेर उसनों मत्था ठेकना शुरू कर दो एस विच कोई दलील नजर नहीं आओ दी क्योंकि पत्थर ने ना अगवाई दे सकनी है ना कोई किसे किसम दी चेतन पैदा कर सकनी याँ ना मनुक नू कोई दारता दे सकनी याई इस कर के बुत्ता दी पूजा दे जिडिये रवाज पए होई ने उना नू सिख चिंटन मुड़ों राद कर दाए और गरुरु नानक साहिब ने मुकंबल एंसान दी मुकंबल समाझ दी मुकंबल जीवन और पारियां पर्पाठबढ चाहएं अनू राद किता है, है तऊ बहुत ही सपास्ता कें दे ने व्यांक कर दें होयां, यांक बानी देविथे अ बड़ा ही सपास्ता शब्द केहे सब्द कहे ने, गुरु ग्रांचर शाभ देाविथे ने भी बाणीयां गुरू रूप क्यर्व साइब दी बाड़ी है आप जानदे है के गुरू ग्रांच साहब दे बिच्ट छे गुरुआ दी पंदरां पकतां दी ते 15 ही गुरू कर प्रेमियां दी बाड़ी मौजुद है उस बाड़ी दी रही गुरू साहब मनुक नू टोटल जीवन जाच कुल उसार जो है मन उखदा उसनू तब्दील करनदा सुनेहां देने उस सुनेहां नू सभी कारंटों बेना असी अकाल पुर्खदे नाड नहीं जोड़ साकदे असी असल तर्मदे नाड नहीं जोड़ साकदे असी गुरू ग्रांट साइम जोट नाड नहीं जोड़ साकदे ते जदू जोट न